Hello friends, welcome to our YouTube channel r19v. तो फ्रेंड्स देख सकते हो यहाँ पर हमारा बीस्ट CT125x खड़ा है और कुछ नया नया सा लग रहा है। तो यहाँ पर मैंने कल ही यहाँ पर व्हील कवर इंस्टॉलेशन किया है, देख सकते हो। और वैसे ये बहुत ही लो बजट का है व्हील कवर। और हाई बजट में भी आता है व्हील कवर। इसका एल्यूमिनियम वाला भी आता है, ये तो प्लास्टिक वाला है, देख सकते हो। लेकिन यहाँ पर एक थ्रेड लगाना चाहिए था, लेकिन वहाँ पर शॉर्टेज था, मतलब जो फ्लिपकार्ट में आया था उसमें छः ही आया था थ्रेड। तो मैंने यहाँ पर एक दो और एक ये तीन लगाया, वो भी पीछे वाला भी तीन ही लगाया है। और देख सक देखते हैं इसका कैसा रहता है सिलसिला। मैंने कल ही थोड़ा हाई स्पीड में राइड किया था, लेकिन कुछ तो प्रॉब्लम तो दिक्कत तो नहीं आई। लेकिन ये जो खाली गाड़ी रहता है तब मैं जब यहाँ पर यहाँ पर ऐसे करने पर खट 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 जो आवाज़ आ रहा है, वो आवाज़ तो <clears throat> मतलब बाइक जब चलता है तब तो नहीं आता है, लेकिन देखते हैं आगे जाकर क्या रहता है सिलसिला। और ये मेरे को फ्लिपकार्ट में 298 का पड़ा है और मतलब सही रुपीज़ यार, ज़्यादा उतना उतना ही ज़्यादा नहीं कि आपको बाद में पछताना पड़ेगा कि यार इतने रुपीज़ देकर हमने ख़रीदे लेकिन कुछ काम का नहीं निकला। दो सौ तीन सौ का ख़रीदो और देखो क्या रहता है सिलसिला। अगर अच्छा रहता है तो फिर वो जो दो सौ दो सौ सॉरी मतलब जो दो हज़ार बाईस सौ देकर जो ऑर्डर करते हैं वो वाला ऑर्डर करता हूँ। मैं सोच रहा था यहाँ पर कुछ स्टिकरिंग वगैरह भी कर देते हैं। पहले मैं सोच रहा था यहाँ पर पूरा रेड का जो बीट है वो लगाएंगे, रेड कलर का। फिर मैंने मेरे को लगा कि यार अच्छा लगेगा या फिर नहीं लगेगा। फिर मेरे को जो ये वाइट वाला थोड़ा थोड़ा है ना, तो मुझे लगा वाइट का थोड़ा स्टिकरिंग करेंगे। अभी तो कुछ किया नहीं, देखते हैं अभी बाद में क्या रहता है। वैसे CT125x मेरे को तो बहुत ही पसंद आ रहा है, क्योंकि इसका माइलेज भी बहुत अच्छा आ रहा है। लगभग मैंने कुछ दिन पहले ही मतलब तीन सौ रुपया पकाया था और डाला था डाला था और एक ट्रैवल में गया था तेलकुई साइड में और लगभग सिक्सटी थ्री का माइलेज मेरे को मिला और फिर उसके बाद भी गाड़ी चल रहा था। मैंने तो वहाँ पर सौ रुपये का तेल फिर बाद में डाला, लेकिन सिक्सटी थ्री का माइलेज मैंने हिसाब किया था। हिसाब किया था मतलब हिसाब किया, फिर उसके बाद सौ रुपये का तेल डाला, लेकिन उसके बाद भी तेल वहाँ पर था नहीं, ऐसा नहीं कि नहीं था। तो ये रहा और देखते हैं क्या कैसा रहता है wheel cover का एक्सपीरियंस। मैं आपको एक दो महीने चलाने के बाद आपको रिव्यू दे दूंगा, या फिर कुछ दिन बाद अगर चलाने के बाद कुछ प्रॉब्लम आता है तो मैं आपके साथ शेयर ज़रूर करूंगा। तो देखते हैं क्या रहता है सिलसिला। और मुझे तो नहीं लग रहा है कुछ प्रॉब्लम आएगा, देखते हैं क्या रहता है। और ये थोड़ा मेरे को अजीब सा लग रहा है, मतलब जो यहाँ पर जो नट यहाँ पर जो निकल रहा है तो ये थोड़ा मेरे को सेफ फील नहीं हो रहा है। तो देखते हैं क्या रहता है, इसका भी एक्सपीरियंस लेंगे थोड़ा। एक शौक में मैंने लगा दिया लगा दिया क्योंकि यूट्यूब में मैंने बहुत देख रहा था, यूट्यूब में, इंस्टाग्राम में, तो मैंने लगा दिया, देखते हैं। और यहाँ पर मेरा एक चक्का जो है वो लीक हो गया था, यहाँ पर पचास रुपये का घाटा। जब यहाँ पर लीक हुआ ना तब मेरा गाड़ी का ये वाला टूट गया और ये वाला भी थोड़ा क्या कहते हैं उसको, टेढ़ा हो गया। तो ये रहा wheel cover. कैसा लगा आपको wheel cover बताना। मेरे को तो पर्सनली बहुत ही अच्छा लगा। टू नाइन्टी एट रुपीज़ में लुक्स तो अच्छे आ रहे हैं यार, कोई लुक्स के मामले में कोई प्रॉब्लम नहीं है। थोड़ा स्टिकरिंग हो जाता तो और भी अच्छा रहता। और मेरा नेक्स्ट मॉडिफिकेशन का टारगेट अभी चल रहा है, प्लान बन रहा है, देखते हैं वो कब तक होता है। तो कैसा लगा वीडियो आपको बताना। Thank you friends for watching the video. फिर एक वीडियो में, अगली वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय। लेकिन हाँ, आपको मैं एक इंटरेस्टिंग चीज़ दिखा रहा हूँ। यहाँ पर देखिए, मेरा जो गाड़ी नंबर है O D zero nine X two six eight three, two six eight three. यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो चला है two six eight three, three थोड़ा ऊपर चला गया है, लेकिन टू सिक्स एट थ्री यहाँ पर भी बहुत ही अच्छा वाला कोइंसिडेंस। <laughs> और <clears throat> एक गाड़ी का भी रिव्यू मैं डालूँगा। मतलब गाड़ी कैसा चल रहा है, इंजन का परफॉर्मेंस क्या है, टायर का परफॉर्मेंस क्या है लीन वीन करने में, और थ्रोटल कैसा है, और या फिर एक्सलेट कैसा हो रहा है, क्लोज ब्रेकिंग, वो सब के बारे में एक वीडियो बनाऊँगा। और लाइट, इंडिकेटर, सस्पेंशन और ब्रेकिंग, ये सब के बारे में एक वीडियो में ज़रूर ज़रूर बताऊँगा, एक बनाऊँगा मैं तो। और माइलेज का भी एक बनाऊँगा, प्लान तो है लेकिन कभी बना नहीं पाया अभी तक, और ज़रूर ही मतलब बनाकर मैं डाल डालूँगा। मुझे तो पर्सनली बहुत ही अच्छा लग रहा है माइलेज के मामले में भी और गाड़ी के परफॉर्मेंस की बारे में भी। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर एक नए वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए राधे राधे, जय हिंद। और मैं wheel cover का अपडेट आपको ब्लॉग में देता रहूँगा, ठीक है। आप वीडियो को देखकर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और कैसा लगा आपको ये wheel cover कमेंट करके बताना। और आपको अगर wheel cover का लिंक चाहिए तो कमेंट कर देना, मैं कोशिश करूँगा आपको देने के लिए, या फिर आप जाकर फ्लिपकार्ट में लिख सकते हैं wheel cover under three hundred कुछ तो आ जाएगा। देख लेना रिव्यू वगैरह और ख़रीद लेना। कोई ऐसा नहीं कि मैं जो ख़रीदा वही सही रहेगा, मैं भी कुछ लोगों को देखकर ही मतलब ख़रीदा है। <laughs> ठीक है फ्रेंड्स।